Hello friends, welcome back to our channel Andhra cook. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ Chicken Masala Gravy की रेसिपी। ये बहुत ही इजी रेसिपी है। इस रेसिपी के लिए इंग्रेडिएंट्स हैं 500 ग्राम्स Chicken, लाल मिर्च पाउडर, नमक, गरम masala, तेल, दही, बारीक कटी हुई प्याज, कटे हुए टमाटर, तेज़पत्ता, सूखी लाल मिर्च, इलायची, लौंग, दालचीनी का चकला, काली मिर्ची, करे पत्ते, अदरक के पीसेस, लहसुन के पोतियाँ। अब हम गैस की फ्लेम को लो पे रखते हैं और पैन रखते हैं। उसमें हम डालेंगे दालचीनी के चकले, काली मिर्च, लौंग, इलायची, लहसुन के पोतियाँ और तेज़पत्ता, बारीक कटे हुए अदरक, करी पत्ता, सभी को अच्छे से भून लेंगे। सभी को अच्छे से भून लेना है। देखिए, हमने इसे अच्छे से भून लिया है। अब हम इसे एक जार में ट्रांसफ़र करते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे सूखी हुई लाल मिर्च और थोड़ी कटी हुई प्याज। सभी को अच्छे से पीस लेना है। अब हम हाई फ्लेम पे पैन लेंगे, उस पर हम डालेंगे तेल, दालचीनी डालेंगे, तेज़पत्ता डालेंगे, लौंग इलायची डालेंगे। अब हम इसमें डालेंगे Chicken. Chicken को ऐसे ही तेल में फ्राई कर लेना है। अगर आपको हमारी कोई भी रेसिपी के बारे में अगर डाउट रहा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। अच्छे से फ्राई करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। सभी मसालों को मिक्स करते हुए हम Chicken को फ्राई कर लेंगे। इसे ऐसे ही हमें एक फाइव मिनट्स तक फ्राई कर लेना है। ये थोड़ी अलग रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी रहेगी। Chicken अच्छे से फ्राई हो चुका है, अब हम इसे निकाल लेंगे।
देखिए, ऐसा हमें निकाल के ऐसे साइड में रख लेना है। चलिए मैं आपको अगला प्रोसेस बताती हूँ। Chicken को फ्राई किया हुआ तेल ही लेंगे, उसमें हम डालेंगे लाल मिर्च और कटी हुई प्याज डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। प्याज अच्छे से गलना चाहिए। ऐसे ही प्याज को टू मिनट्स तक पका लीजिए। देखिए प्याज गल चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कटे हुए टमाटर। टमाटर को भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच गरम masala और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए ऐसे मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे दही। इसमें हम एक कप दही डाल रहे हैं। दही को अच्छे से मिक्स कर लेना है। ऐसे ही टू मिनट्स तक मिक्स करना है। देखिए सभी दही अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे पीसे हुए खड़े मसाले डाल रहे हैं। इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। ऐसे ही मिक्स करते हुए हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। मैं हाफ़ ग्लास पानी डाल रही हूँ। पानी डालने के बाद फिर हम एक टू मिनट्स के लिए पकाएंगे। पकते हुए मसालों में हम Chicken डालेंगे। जो हमने फ्राई करके रख लिया था, वही Chicken हम इसमें डाल रहे हैं। इसे हम एक टेन मिनट्स के लिए लिड बंद करके पकाएंगे। देखिए, Chicken अच्छे से गल चुका है और हमारे मसाले भी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। चलिए अब हम सर्विंग के लिए निकाल लेते हैं। देखिए कितना टेस्टी और मज़ेदार लग रहा है Chicken Masala Gravy. इसे आप रोटी और दाल चावल के साथ भी खा सकते हैं। ऐसे ही मज़ेदार रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल Andhra Cook. और हाँ, लाइक और शेयर करना मत भूलिए। Thanks for watching our video.